नमस्कार साथियरू, कुने काल खंड मा काटेका काटना हरको भी परोनलाई इतियास वानींच, हर एक तेसको आफने इतियास होने करदाच, इतियास मा हमरो परिचे लुके को हुनच, साथियरू, आजको यस वीडियो मा हमी नेपाल को इतियास खोतलने कोशिस करने चों, पानी को दह, उरी परी जंगल ले ठाके का पहाड हरू थिये, तेति बेला नेपाल, रिशी मुनी तथा बुद्ध हरू को तपस्यागर नहीं, पवित्र इस्थल थियो, बिभिन्न ठाउबाट, रिशी मुनी तथा बुद्ध हरू यहां ध्यान गरना हो थे, बिपस्पी ब बुद्ध नागार्जुन पर्वत्मा, सिखी बुद्ध स्वेम्भुमा र विश्चोभुग बुद्ध फुल्चोकिकु पर्वत्मा आई ध्यान गरेको कुरा बिभिन्न पुराण हरूमा उल्लेक छा, त्रेता युकमा नेपाल लाई तपु बन भनिन त्यो, त्रेता बस्ती बसालेरा धर्माकर नामक बेक्तिलाई उनले राजा बनायेका थिये, पचि धर्माकर निशंतान भय पचि धर्मापाल नामक बेक्तिलाई राजा बनायेको थियो, त्रेता युक को अन्ते समा धर्मापाल की बंग्षज ले सासन चलायेको, तर पचि उनकी बंग्ष संधवालाई राजा जनक का भाई कुछ दोजले मारेर यहां सासन गरेको गुरा उल्लेक्ष दापर युग मा नेपाल लाई मुक्ति सपान बनें थेव गौण देश का राजा प्रचंड देप स्वेम्भु जोत्ति को दर्शन करना आयेको रपची उनिने यहांको राजा भयको गुरा उल्लेक्ष दापर युग भरी प्रचंड देप का बंग्षस सक्ति देप गुण काम देप लगायत का राजा औरले सासन गरेको गुरा उल्लेक्ष कलियुक कु शुरुवात भय संगई उपत्तेका पनी विस्तारै खांसी मैदानमा परिणत पैरेको तियो यहां नाग जाती हरू बसोबास करदते हजारों इसापुर्व पहिले यहां गाय पालक कोठाला हरू दच्चिनी भेकबाटा आई गाय चराउन थाले गाय पालने होनाले उनिहरू लाई गोपाल भनीन देओ पची यहांका नाग जाती र गोपाल बीज युद्ध होन गयो र नाग जाती पराजी थोन पगे उनिहरू भागे र दच्चिनी भेकबाटी र लागे टेकु दोभान मा ने नाम गारे कारीची तपस्य गारेर बस्ते उनले गोपाल मद्धेका एक जना भेक्ती भुमी गुप्त अर्धात पुक्त माललाई राजा बनाई दिये पुक्त माललाई ने नेपालको प्रथम राजा मानेंच इनि पची जय गुप्त, धर्म गुप्त, अर्ष गुप्त, भेम गुप्त, मणी गुप्त, विश्णु गुप्त र जीन गुप्त गरी आठ स्चना गोपाल बंग्सी राजा हारूले पांच से पांच पर्ष सासन पचे सिम्रन गड का राजबुत 20 को अलाहरू नेपाल उपत्य का माई पुके, 20 पाल ने उधा उनियरलाई महिस पाल बनी द्यो, महिस पाल हरूले गोपाल माती आक्रमण करे र गोपाल बंग्सी राजा जीन गुप्त पराजी दोन पुके, महिस पाल बंग्स का बर्सिंग राजा भाय र उनियर को साशन शुरू भयो, बर्सिंग पची जय सिंग र भुवन सिंग गरी तिन जना महिस पाल राजा हरले एक से एक से एक सेट्टी बर्स शाशन गरे, सुनकोशी र तामकोशी को किनार्ति र किरांती हर को भसवास्तियो पची उनियरू उपत्त्य का प महिस पाल पंग्शी राजा भुवन सिंग पराजित भये, किरांत पंग्श का येलूं अर्थात येलंबर नेपाल का प्रथम किरांती राजा बने, इनकई नाम बाट ललित पुर्कु पुरानो नाम येल रहन गय को बनने छा, छैटों किरांती राजा उमतिको पालामा भारत पर्षमा महाभारत को युद्ध भयेको रह सातों किरांती राजा जिते दास्तिको पालामा गौतम बुद्ध काटवांडु आयको कुरापनी उल्लेक्षा, बिभिन्न बंग्षावली अनुसार 29 पुर्षता का 32 चना किरांती राजा हरुले 15 से बर्ष सम्मो नेपालमा सासन करेको खुरा उल्लेक्षा, बिभिन्न इतिहांसकार हरुका अनुसार इसपी सम्मत 253 लेचे बिहरुले किरांत राजा गस्तिलाई पराजित करी सासन बेवस्ता आपनो आत्मा लियेका दिये, हालको ललित पुर्मा परने चेहांसल मा भयको युद्धामा आट से जना किरांती मारियेको कुराबनी उल्लेक्षा, निवारी भासामा चेहांसल को अर्थाने आट से बनने उन्च, लेचे भी हरू भारत को मजब्फा पुर्मा परने बईशाली मा गणत अंत्रात्मक सासन चलाऊंते, तेहां राजत अंत्र फरकिये पचि उन्चेहरू बिश्तापित पायरा सरणार्थी बनी नेपाल पसे कातिये, ततकाली न्चासक संग असंत्र जनताको समर्तान लेरा उन्चेहरले किराती राजा संग युद्ध गरी सत्ता तै, आप नुशासन कालमा लेचे भी हरले जनभाबना अनुशारने कामकरन थाले रा एकदमें लोक प्रिये भये, आर्थिक, सामाजिक, सैचिक, ग्रकलाको छेत्रमा उल्लेक के रुपमा सुधाराय कोंदा लिच्छी भी काल्लाई नेपाल को इतियासमा सोण युक का रुपमा चिनेंच, लिच्छ भी हरू सुरे बंग्ची राजा दसरत का बंग्ष मानेंच, दसरत का आटों पुष्था का लिच्छी भी भन्ने बेक्तिको नाम बाट लिच्छी भी भंग्ष को नाम रहन गएको गुरा उल्लेक्ष, नेपाल को पहिलो लिच्छी भी राजा सुपुस्पलाई मानेंच, शुपुस्पले पस्पतिनात को चाना बनायेको रो त्यां देवल निर्माण गरेको र बनवेवस्ता कायम गरी प्रजा को नयुची त्रुपमा पालन गरेको बन्ने कुरा उल्लेक्ष, लिच्छी भी बंग्षकी राजा मान्देव नेपाल को इतियास मा प्रतम प्रमाणिक राजा मानेंचन, किनकी नेपाल को इतियास को बारेमा ठूस प्रमाण हरू इनकी बालादेकी बेटिये का चन, लगबख 41 परस सम्म शासन गरेका मान देवले नेपाल को इतियास मा पहिलो पटक मानांग का नामक मुद्रा प्रोविक में लायका थिये तेसे गरी औरकाली चिवी राजा अमसुबर्मा ले नेपाल को प्रसाशन तता पर्रास्ट्र सम्मन्दमा उल्लेके सुधार ले आये का थिये प्रतम पटक महाराज दिराज को उपादी प्राप्त करेगा अम्सु बर्मा नेपाल को योटा राष्ट्री बिभुति करुपमा बनी परिचित चन सुपुषप जयदेप्रतम हरिदत्थ बर्मा, संकर देप, मान देप, авम्सु बर्मा, नरेंद्र देप, सिवधेप्रतम रा जयदेप्दित्ति लिचि विभंस का प्रमूक्राजारुतिये जसको सासन काल्मा उलिक के शुधार का कामहरुबए का दिये इसा पुर्फ लगपक 296 देखी बिक्रम समत 12-18 सम लगपक 15 बर्ष बंदा धरी चलेको लिच्चिवी सासन का अंतीम राजा जय काम्देप मानींचन। बिक्रम समत 12-18 सम लगपक 15 बर्ष बिक्रम समत 9-36 मा नेपाल समत को शुरुआत लाईने मध्यकाल को शुरुआत मानींचन। साथियरू यो दोभयो नेपाल को प्राजिन काल को इधियांस नेपाल समत शुरुभय देखी नेपाल को एकिकरण हुनू पुर्बको काल खंड़ और थात बिक्रम समत 9-36 देखी अठार से 25 सम्म को समय लाई नेपाल को इधियांस मा मध्यकाल भनेचे निंच तेरी जसो सम मैं मल्ल राजाहरले सासन गरेको हुनता येस काल खंड़लाय मल्ल काल भनी भनेचे मध्यकाल को शुरुवात मां कही लिच्छिवी राजाहरले सासन गरेता पनी पछी लाम समय सम्म मल्ल राजाहरले सासन गरेको देखींचे यही काल खंड़ मां नेपाल को विभिन्न भाग अल्वाए को देखिने चाहाल को कनाली उरी परी बिशाल खस राज्य को निर्मान भाएको दियो। तेसे गरी हाल को लुम्बीनी तीरा कपिल बस्तु रा बारातीरा डोय राज्य अर्थात कनाटक राज्य बने को दियो। निपाल मा मल्लकाल को शुरुवाती इतियांसलाई हेर ने हो भने इसापुर्भा को लगबग छैटों सतापती तीरा भारत को कुशी नगर आसपास भस्तने मल्लहरू त्याहा का गणराज्य जहर को बिस्तार भाय बची उनिहरू बिस्तापे थो न पुगे। तेस पची सनणार्थी भायरा हाल को गंड की प्रदेश तीरा प्रवेश करेगा थिये। बिस्तारै उनिहरू काटमंड उपत्ते का अर्था तेति वेला को नेपाल उपत्ते का ओड़ी परी आयर बसन थाले। पची हाल को ललितपुर को चापागाउं तीरा बस्ती बसाले। तेहां उनिहर को राजनितिक प्रवाप पड़न थाले पची लिच्चवी राजा मान देबले आक्रमन गरी उनिहर लाई कमजोर रा निस्क्रिये पारे को कुरापनी उल्लेक्ष। मद्यकाल को शुरुवात तीरा बिस्तारे लिच्चवी शाषन कमजोर हो देगयो। उता मल्लहर को केंद्रमा साषन गरने आकैंचा बने बढ़देगयरे को दियो। बिक्रम समथ बारसे अंठाउन नतीरा अरिदेप मल्लले लिच्चवी राजा जयकाम देप माती आक्रमन गरे रा पराजित करे। तेस पची अरिदेप मल्लने प्रथम मल्ल राजा बने रा मल्ल साषन शुरुवयो। उनी हरुले अहलेको भक्तपुर लाई आपनो राजधानी बनाये। अन्ने राज्यहर को आक्रमन बाट बस्न दरबार ओरी परी चौक्वांट अर्तात चार पाटे किल्ला बनाये का थी। पची एक छे मलले उपत्ते का लाई तीन भागमा बिभाजन करी आपना छोरा हरु माज बाढ़े का थी। तेती वेला काटपंडुलाई कांतिपुर ललितपुरलाई पाटन रा भक्तपुरलाई भादकाउं बनियो। रत्न मलल कांतिपुर रण मलल पाटन र राय मलल भादकाउं का प्रथम राजा बने। उपत्ते का विभाजन भाई पची काटपंडुमा तेर ललितपुरमा 20 र भक्तपुरमा 10 चना मलल राजाहरुले सासन करे। मलल कालमा कल्कृती तदा संस्कृती हरको भिकास फज़ऊंदा येशलाई कल्क संस्कृती को भिकासको हिसाबले शोण घुकपनि मानें चा। साथीरू आउन्होस एक ईचिन कुन्मल राजाहले के काम गरे भन्निकुरा जान। जय स्थिति मलले 4 बण 36 चात को विभाजन करी जातिये पेशार पहीरन को वेवस्ता करेगा थिये एक्चे मलले भक्तपुर को 23 को मंदिर निर्माण करे रत्न मलले तामा को मुद्रा प्रचलन मलाई र तलेजु को मंदिर निर्माण करे लक्षमी नर्षिंग मलले कास्टमंडव को निर्माण करे प्रताप मलले रानी पुखरी को निर्माण करे जय परकास मलले बाला जुमा 21 धारा को निर्माण करे सिद्धि नर्षिंग मलले पाटन को क्रिश्ण मंदिर निर्माण करे तेसी करी पुपतिंद्र मल्लाले भक्तपुर्मा पस्पन्न जाले दर्बार निर्माण करे साथेरू मल्लकालमा सांस्कृतिक र कलात्मक बिकास थेरे भायता पनी विस्तारे मल्ला राजाहरू बिलासी र विभाजित होना थाले तेरी सांचान राज्यहरू बन्न धाले तेसेले उन्हेरू आपई बेच कलहको इस्तिती होन धाले रव उन्हेरू कमजोर बन्न पुके लगभग नौसे बर्ष समचालेको मल्लकाल पृतिविनारांड साहको एकिकरंड अभियान संगय समापत भयो र नया युक को शुरू आद भयो गंड़की करनाली उपत्तेका र पस्चिमी भेकमा बेभिन्न गरी साना साना लगभग बाउन्न उट राज्यहरू थिये इसाना साना राज्यहरू बिच कलह र जगड़ा भाईरां थियो उत्तरमा चिन दच्छिन मा भारत चस्ता देश अरले कपजा जमावनी संभावना अधिक थियो बिक्रम समत 28 से 1 देखी 28 से 31 सम्म ये सवई राज्यहरू लाई कपजा करी प्रिथि वी नरायं साले बिशाल नेपाल को निर्मान करे बिक्रम समत 28 से 25 दिरा काटफंडू माति बिजे करी उनले काटफंडू लाई नेपाल को राजधानी बनाए सुही समय देकिने नेपाल को आधुनिक काल शुरुभय को मानेंच नेपाल को आधुनिक इधियास लाई पनी सहकाल, राणाकाल रप्रजातांत्रिक काल करी तीन काल खंडमा विवाजन करी अध्यनकर्न सकेंच विक्रम समथ 2825 देकि 1903 चम सहकाल, 1903 देकि 2007 चम राणाकाल रप्रजातांत्रिक काल मानेंच सहा बंग्षको शुरुआत हाल को गोर्खा जिल्ला तेति बेला को गोर्खा राज्य बाटवाय को थियो सहा हरू भारत को चितोट का सिसवुदिया खान राजबोधर थिये, तेहां मुगल राजाले आक्रमन करे पची उनिहरू बिस्थापित भयर नेपाल को रिंडिती रपसे का थिये पची कुलमनन खान ले दिल्लीका बाज्य सहा बाटव सहा उपाधि पाये तेहस पची उनिहर ले आपनो नाम को पचाडी सहा लेखना धाले कुलमनन खान बाटवू नाम्नसाहा भये कुलमनन सहा का छोरा येसो ब्रह्म सहालाई लम्जुम को राजा बनाईयो येशो ब्रह्म मा साहा का दुई छोरा थिये जेटा छोरा नरहरी साहा लम्चुम का राजा भाये कांचा छोरा द्रब्बे साहा ले गोर्खा बिजे गरी आपनो राज्ये स्थापना गरे द्रब्वे साहा ले बिक्रम संबत सोर से सोर मा गोर्खा मा साहा बंग्ष को इस्थापना गरे का थिये। द्रब्वे साहा पची, पुरंदर साहा, छत्र साहा, राम साहा, टम्बर साहा, कृष्ण साहा, रुद्र साहा, पृतिवीपति साहा रा नर्भुपल साहा ले सासन करे। बिक्रम संबत 1789 पौष 27 मा जन्मेका नर्भुपल साहा का छोरा पृतिवी नारें चाहा, बिक्रम संबत 1789 मा गुर्खा का राजा बने। उनले आपनो राज जलाई संगटित र ससक्त बनाव देई लगे रा नेपाल को एकिकरण मा लागे। बिक्रम संबत 18-31 नुःकोट मा थी आकरमण करे विजे प्राप्त करे। तेश पची उनी विष्थारी उपत्तेका तीर लागे। उरी परी का ठाउं कवजा मा लिए रा उपत्तेका मा थी आर्तिक नाका बंदी करे। बिक्रम संबत अठार से 19 ती रा मकुवान पुर्माथी विजय हासिल करे। उता 24 राज्य हरु मिले रा गोर्खा माथी आक्रमण नोगरे का पनी हैनाद। तरह उनिहरु नराम रोशित्त पराजी थुन पुगे। प्रिथी विनारेंट साले 18 से 14 रा अठार से 22 करी पटक पटक उपत्यका माथी आक्रमण करे तरह अस्षफल भाए। अठार से 30 चैत्र तीन गते तेसरो पटक कुर्खाली से नाले किर्थिपूर माथी आक्रमण करे। येस पटक भने उनिह बिजय है। किर्थिपूर माथी बिजय हासिल करे पची उनि कान्तिपूर अर्थात काट्पांडो माथी आक्रमण करने योजनामा लागे। बिक्रम सम्बत 18 से 25 असोज 13 गते इंडर जात्रा का दिन काट्पांडो माथी आक्रमण करे रा उनले बिजय प्राप्तपनी करे। कांतिपुर्का राज्या जैप्रकास मल्ला भागे र पातन पुके 18-25 असोज 24 कते पृतिविनारण सहाले पातन का काजी हर लाई आत्म समर्पन करन वा धन्जन को छेती भी हर न भन्दै पत्र पठाए पातन अर्थात अहीलेको ललीतपुर्का काजी हर आत्म समर्पन करन राजी भै प्रितिविनारण सहाले ललीतपुर्लाई सहजै आपनो बनाए जैप्रकास मल्ला र तेज नर्शिंग मल्ला भागे र पखतपुर पुके भक्तपुर का सरण मा पुगे का जय प्रकास मल्ल र तेज नर्सिंग मललाई फिर्तागर्ण प्रिथिविनारंचाहले भक्तपुर का राजा रणजीत मललाई आगरह करे तर रणजीत मलले सरण को मरण करन नहोने बंदै असुई कार करे उनी प्रिथिविनारेंट साहा का मित भुवा पनी थिये 28-26 कार्थिक 28 गते गोरखाली फोंशले भक्तपुर माथी पनी आक्रमल करेो तीन दिन सम्मा घमासान युद्ध भयो मंग्सिर एक गते रणचित मलले आत्म सम्रपन करे प्रिथिविनारेंट साहा को बिजेए पची उनले तीने जना राजालाई उनी हरको अन्ती मिच्छा सोते सोही अनुसार जय प्रकास मललाई पसुपती आरे घाट मा बसने ब्यवस्ता मिलाईयो उनका मित पुवा रणजित मललाई कांसी पठाईयो रव तेज नर्सिंग मलला लेवने आपनो बांकी जीवन नजरबंत मा बितावनों पर्यो तेज पची प्रिथिविनारेंट साहले काट पांडूलाई नेपाल को राजधानी कोसाना गरे रव पूर्बतिर को एकी करण मा लागे अठार से 30 रव 31 मा पूर्बगा सेन तथा किरांत राज्यहरों मा आपनो कवजा गरे पची अठार से 31 माग एक गते प्रिथिविनारेंट साहको निधन भयो नेपाल को निर्माता का रुपमा चिनीने प्रिथिविनारेंट साहले शुरुगरे को नेपाल को एकी करण उनका कांचा छरा बहादुर साहले पुरा गरे का थि बहादुर साहा राजा नहीं नभय पनी उनले आपना भतिज राण बहादुर साहको नाएबी चलाय का थि उनले नेपाल को सिमाना पुर्बामा टिस्टा देखी पसिमा कांगडा समा पुगाय का थी तरा दुर्भाग्यवस पची उनलाई राजद्रोही खोशना करी उनका आपने पतिशले नजर्बंध मा राखे पची नजर्बंध मा नई उनको मित्ति भयो तेस्पची बिस्तारै राजदर्बार कमजर हुदही गयो बिक्रम समत अठार से सत्तरी देखी बहत्तर सम्म को नेपाल अंग्रेची उतले सुगवली संधी भयो नेपाल को सिमाना खुमची ये रा पुर्भमा मेची देखी पस्रिमा महाकाली सम्मा मात्र सिमीत्र हैो बिक्रम समत 1903 देखी 2007 सम्म एक से चार बर्ष सम्म राणा सासन चल्यों कोद पर्भ, पंडार काल पर्भ र अलोव पर्भ राणा सासन उदे का मुख्य कारण थी ये तिन घटना पची जंग बाहदु राणा नेपाल का स्रीतिन अर्थात प्रधान मंत्री बन अपुके बिक्रम सम्मत 1903 देखी शुरुभाय को राणा सासन बिक्रम सम्मत 2007 सम्म एक से चार बर्ष से चल्यों नौजना राणा प्रधान मंत्री हले सासन करे जंग बाहदु राणा ले देशको सासन चता हात्मा लिये पची उनले एगनेट प्रथा लागू करे एगनेट प्रणा लिमा प्रधान मंत्री को पद उमेर अनुषार रोल क्रम मा अस्तान थरण उने गर्धात थेो पर्धाद पर्धान मंत्री को पद छोरा माना भाई पहिला भाई मा जाने करत थे। जंग बहादुर आना का तीन भाई थिये। उनी जेठा थिये। उनी पची उनकी आपने आमा बाट का छोरा हरू रणोदीप र दिरसमसेर थिये। बिक्रम समथ 1904 तीरा पर्धान मंत्री पर्धान मंत्री भाई का जंग बहादुर ले बिक्रम समथ 1903 समसासन करे। उनले 1903 नय बेवस्ता का लगी पहिलो मुलुकिया इन लागु गरे का थिये। तिसे गरी बेलायत बाट सिक्छिक लेयरा दरबार हाई स्कुल को पनी स्थापना करे का थिये। जंग बहादुर पर्धान मंत्री भाई रणोदीप सिंग नेपाल का प्रधान मंत्री भाई रणोदीप सिंग पची प्रधान मंत्री हुने पालो तीर समसेर को थियो तरह उनको पालो नाव दै उनी स्वर्ग बास भाई रणोदीप निशन तान थिये। रोल क्रम मानुसार अब प्रधान म उन्ने देखे पची धीर समसेर का सत्रभाई छोरा मिले रा 42 साल को पर्भा घटाए बिक्रम संबत 1922 मा घटे को उन्दा एसलाई 42 साल को पर्भा भनेंच बीर समसेर लगायेद धीर समसेर का छोरा हरु मिले रा ततकालिन प्रधान मंत्री रणो दीप सिंग लगायेद जंग बाहतुराणा का संतानलाई समाप्त पारे चानी चानी सबई को हत्त्य गरे रह सोही साल अर्थात 1922 मा बीर समसेर नेपाल का प्रधान मंत्री बने उनले काटमांडो रभक्तपुर का बिभिन ठाउमा तारा तता पूलहरू बीर अस्पताल रह घंटागर को निर्माल गरेका बीर समसेर बची उनका सवतेला भाई देव समसेर प्रधान मंत्री बढ़े बानी चा उनी सिक्छा प्रेमी थिए बिग्रम समथ 1922 मा नेपाल को प्रधान मंत्री बने का उनले जम्मां 114 दिन चासन करे का थि उनके इपालामा गोर्खा पत्र प्रकाशन भाय को थियो भने लगपक संता उनोटा विध्याले हरुपनी उनके इपालामा खुले का थि उनका गतिविदी हरु अन्ने राणा हरु लाई मन परे का थिये नन बिक्रम संबत 1908 नमा चंद्र समसेर ले उनलाई पच्चिवत करी आफु प्रतान मत्री बने जंग भाधुराना पची सबय भन्दा धेरी समय सासन करने चंद्र समसेर नहीं थिये उनलाई फिस्टे महराज बनी भनी बनींच खरको बाग बनको स्याल बनी चिनीने चंद्र समसेर ले नहीं हालको सिंग दर्बार को निर्माण करेका थिये एसे गरी नेपाल को पहिलो जनकराना उनकी पालामा भाय को थियो भने पहिलो पटक नेपाल को नक्षा पनी उनकी पालामा जारी भाय को थियो त्री चंद्र कलिज को इस्था पना करे का चंद्र सम्षर ले सति प्रथा रव दासप्रथा को पनी अन्ते गरे का थीये विक्रम संवड îसे 1986 मां चंद्र सम्षर का भाई भीम सम्षर नेपल का प्रदान मंत्री बने उनकी पालामा लाइब्रेरी पर भखटे को दियो। जम्मा तीन बर्ष मात्र सासन करे का भिम समसर ले सनी बार बीदा दिने चलन चलाए का दिये। बिक्रम समथ 1999 देखी 2002 सम्मा लगपक 13 बर्ष जुद्ध समसर ले सासन करे। कागजी नोट को प्रचलन, कर्मचारी लाइब पेंशन दिने चलन रचीडिया घर को इस्थापना इनकी पालामा भायको थियो। इनको पालामा तेरे उद्योग हरु खुले को इंदा जुद्ध समसर लाइ नेपाल का उद्योग का पीता पनी भनेंच प्रजा परिशत कांड इनकी पालामा भायको थियो। बिक्रम सम्मत 2002 साल मा जुद्ध समसर ले फिम समसर का छोरा पद्म समसर लाइ प्रदान मत्री बनाई आफू पाल पादर मारमा गई बस्षे का थियो। इसकूल का पिता पनी चिने पद्म समसर को पालामा जायतु सस्कृत मांदोलन भायको थियो। नेपाल को पहिलो समीधान हिनकी पालामा पने को थियो। बिक्रम सम्मत 2005 साल मा चंद्र समसेर का छोरा महन शमसर प्रदान मंत्री बने महन समसे ले आकास बाणी को शुरुवात करेगा थिये और थात नेपाल को पहिलो रेडियो उनी अंतिम राणा प्रधान मंत्री बन्न पुगे 2007 साल भागुन साथ कते नेपाल मा राणा सासन को अंते भाई प्रजात तंत्रा आये पनी उनी 2008 साल मंग्सिर एक सम्मा नेपाल का प्रधान मंत्री भाई ये दि लामा समय पछी आकेर राणा सासन कीन रकसरी डल्योगों राणा सासन डालनों को योटा मुख्य कारण थियो उन्हेर को अन्य रज्यादती पुण सासन प्रणा आली सामानने जन्ता ले दीन रत कामगरे रा सरकारलाई बीको अर्थात कर बुजाओने ठिक को उन्ते हो तरा राणा हरू बने अईयासी पुण जीवन जीओ थे बिदेश बाट आयात पस्त गरूले आपना खर तता आगन हरू सजाओ थे बने जन्ता को कर बाट बने को राज्य को ठोकटी आपना सोखरू पुर्याकरनका लागी लुटाओने करत थे जन्ता का चोराचरी सिच्चा को पहुच बाट कुशं टाडा थे गरीबी भोकमरी र अशिक्चा एती धेरी भयो की जन्तामा निराशा र बिद्रह को भावना जाग्यो दोसरो कारण थियो विश्युद्ध को प्रभाव तेरे निपाली हरले प्रतम र दोसरो विश्युद्ध मा भागलिये का थिये युद्ध लड़ दा उनिहरले ठुला ठुला निरंकु शास करू बाट धेरी देशरो सोतंत्रभाय को देखे का थिये चीमेकी रास्ट्र भारत पनी बेलायती सामराज्य बाद बाट सोतंत्रभाय को थियो युद्ध लड़े रायका सिपाय हरली पनी राणासासन बिरुद्ध आवाज उठाउन थाले रपची यो ने राणासासन धलनुको एवटा मुख्य कारण बन्न भुग्यो राणासासन अन्तेको तिस्रो कारण्श जनतामा राजनितिक्चेतना बिकासनो बिक्रम समद 1948 मा नेपाल मा प्रचन्ड गोर्खा नामक संस्ता खुले को तियो यसले जनतामा केही राजनितिक्चेतना जगाय था पनी धेरे लामसमे सम्मवने टिकन सकेन विग्रम सम्बत 1932 मा नेपाल प्रजापरिसत नामक पार्टी को इस्थापना भयो 1927 मा प्रजापरिसत कांडा भयो जस्मा चार जना बेक्तिहरू सही धुनु पर्यो 2004 साल मा नेपाली राष्टिय कांग्रेस को इस्थापना भयो 2003 साल मा भयो को जैतु संस्क्रितम आंदोलन ले राणा सासनलाई चुनु तिने दियो तिसे गरी 2006 साल मा नेपाल कम्मुनिस्ट पार्टि को बनिस्थापना भयो जनता हरो संगठन का माध्यम बाटा आपना आवाज हरू उटाउन थाले चौतो कारण थियो राणा परिवार भित्र को कलह र विभाजन नियम अनुसर बिहभय की पहिलो दुलही बाटा जनमे का राणा हरू एक क्लास दोसरो तरा जात मिल्ले दुलही बाटा जनमे का राणा हरू बी क्लास र जात न मिल्ले उनिहर को नियम बिरुद्ध बीह भय की दुलहे बाट जन्मे का राणाहरू सी क्लास मा विभाजन करिये सोही विभाजन अनुसार सक्ती र सत्ता को बनी बांट पांड करियो एक क्लास का राणाहरू सबेवंदा सक्ती साली र समपन्न भाय बने सी क्लास का राणाहर ले राजनितिक पाठी को समर्थन करे ये शरी एक पची और कुगर्दे बिभिन राणासासन बिरूती गति बिदियरू बड़ दे जाने थाले बिक्रम संबत 2007 कार्थिक 21 कते नेपाली कांग्रेस ले राणाशासन बिरुद्ध ससत्र आंदोलन को खोशना नहीं करयो जनताले पने यसलाई समर्थन करे उता राजात्री भुवनले पनी आंदोलन लाईने समर्थन करे 2007 साल कार्थिक 30 कते नेपाल छोड़ी भारत को सरण मा गये एता देश मां ससत्र युद्धनी शुरू भयो सबई कर्मचारी सिक्च कानुन बे डाक्टर सबईले नागरिक अबग्यां अर्था सिबिल टिसेबिटेंस को थाले निकारना थाले बाद्धेभायर राणा हरू बारतागर्न सहमत भये बिक्रम सम्बत 2007 साल भागुन एक गते भारत को नया दिल्ली मा राणा कांग्रेश र राजाबिज तिरिपच्छिये बारता भयो ततकालिन भारतिये प्रधान मंत्री जवहरलाल नहरू मद्धेश तकरता थिये दिल्ली सम्झोता अनुसार बिक्रम सम्बत 2007 साल भागुन शाथ गते निपाल मा राणा सासन को अंते भई प्रजात अंत्र को इस्थापना भयो साथे अरू तपाईका के ही प्रतिक्रिया हरुशान भाने कम्मेंट भक्समा लेकन होला इस ते अन्य जानकारी मुलग वीडियो का लागी चैनल लाइ सस्क्राइब करी बेल आइकन तिसन नविर्शिन होला जय नेपाल